नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट लोकेंद्र कुमार और स्वागत करता हूं आपका basic science series YouTube channel में। आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो है Toll like receptors. ये थोड़ा सा एडवांस्ड टॉपिक है और ये टॉपिक उनके लिए हैं जो बायोसाइंसेस के एरिया में या तो अंडर ग्रेजुएशन कर रहे हैं या मास्टर्स कर रहे हैं या पीएचडी कर रहे हैं। उनके लिए मैं कहूँगा ये जो स्पेसिफिक टॉपिक है ये उनकी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए या उनके जो सेमेस्टर एग्ज़ाम्स होते हैं उसके लिए इम्पोर्टेंट है। हालांकि ये थोड़ा जनरल पब्लिक के लिए ये टॉपिक उतना मैं सजेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि इसमें जो है बहुत डिटेल में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन हाँ, अगर आप जानना चाहते हैं किस तरह से माइक्रोब्स, वायरसेस, पैथोजेंस किस तरह से वो हमारे इम्यून सिस्टम के ऊपर अटैक करते हैं और किस तरह से वो आ, कोशिश करते हैं कि एंटर हो हमारे सिस्टम के अंदर, जैसे कि कोविड नाइन्टीन के केस में आपको पता है कि वायरस जो है वो ह्यूमन के एक पर्टिकुलर रिसेप्टर को टारगेट करता है जो कि है एस टू रिसेप्टर। और जब स्पाइक प्रोटीन, जो वायरस की स्पाइक प्रोटीन है, ह्यूमन के एस टू रिसेप्टर के साथ इंटरैक्ट करती है तो वायरस की एंट्री फैसिलिटेट करती है। वो वायरस जो है उसके सेल्स के अंदर जो है एंटर हो जाता है और उसके बाद उसकी मल्टीप्लिकेशन शुरू हो जाती है। तो ये मॉलिक्यूलर मैकेनिज्म है। बहरहाल इतना डिटेल में जाने की जनरल टॉपिक के लिए कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन जो स्पेसिफिक तैयारी कर रहे हैं बायोसाइंसेस के फील्ड में, फॉर एग्जांपल अगर वो C S I R NET की तैयारी कर रहे हैं या अपने एग्ज़ाम की तैयारी करने कर रहे हैं, उनके लिए ये स्पेसिफिक टॉपिक जो है लाइफ साइंसेस के लिए ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस टॉपिक में दोस्तों हम क्या डिस्कस करेंगे? इस टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे कि Toll like receptors क्या होते हैं, उनका फंक्शन क्या रहता है, उनका जो स्ट्रक्चर है, डिटेल स्ट्रक्चर, मॉलिक्यूलर लेवल पे उनका स्ट्रक्चर कैसे रहता है, और जो अलग अलग types of toll like receptors होते हैं ह्यूमंस के केस में, उनका उनका क्या फंक्शन रहता है और वो प्रेजेंट कहाँ कहाँ होते हैं, साथ में जो आ, उनके स्पेसिफिक लाइगेंड्स होते हैं वो कौन कौन से होते हैं। तो आप इस प्रेजेंटेशन में देखेंगे कि ये सारी बातें जो है वो डिटेल में डिस्कस करूंगा मैं, और ये आपके लिए एज ए नोट्स भी काम आ सकता है। ये पर्टिकुलर वीडियो आप स्क्रीनशॉट लेके नोट्स भी रख सकते हैं उन पर्टिकुलर स्लाइड्स का, और आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगा ये वीडियो। इससे एक थोड़ा सा आपको ये भी आइडिया हो जाएगा कि कितनी डिटेल में आपको कोई टॉपिक जो है स्पेसिफिकली Toll like receptor पढ़ना है। इसमें मैं सिग्नलिंग इंक्लूड नहीं कर रहा हूं। तो आइए दोस्तों अभी हम डिस्कस करते हैं toll like receptors in detail.
आइए दोस्तों टॉपिक शुरू करते हैं। प्रेजेंटेशन को मैं स्लाइड फर्स्ट से शुरू करता हूँ। आप देख रहे हैं यहाँ पे जो मैं अभी दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ यह है Toll like receptor. ठीक है दोस्तों, और मैं ये ग्रीन कलर का पॉइंटर यूज कर रहा हूँ, laser point pointer special design किया है मैंने ताकि आपका जो है ध्यान उस specific portion of the slide के ऊपर मैं आपका फोकस कर सकूँ। तो अभी जो आप देख रहे हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर या कोई भी डिवाइस आप यूज कर रहे हैं वो है Toll like receptor का स्ट्रक्चर। मैंने क्या किया है कि पीडीबी जो प्रोटीन डाटा बैंक की वेबसाइट है, अगर वहां आप जाएंगे और टाइप करेंगे Toll like receptor proteins तो आपको अलग अलग ऑप्शंस मिलेंगे। उसमें से मैंने ये पर्टिकुलर पीडीबी आईडी जो है वो एक्सट्रैक्ट की, उसका स्ट्रक्चर जो है एक्सट्रैक्ट किया और वो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। ये जो स्ट्रक्चर है वो डाइमेरिक स्ट्रक्चर है। आपको डिटेल में अभी मैं बताऊंगा कि क्यों ये डाइमर फॉर्म कर रहा है और जब डाइमर फॉर्मेशन होती है तो उसका क्या सिग्निफिकेंस रहता है। बहरहाल तो आप यहाँ देख रहे हैं कि ये जो आईडी मैंने यूज की है ये है dimeric structure of TLR1 TLR2। तो यानी कि बहुत सारे Toll like receptors होते हैं, उनका फंक्शन क्या होता है ये सारी बातें हम डिस्कस करेंगे। अब आप देख रहे हैं कि एक पोर्शन Toll like receptor का जो जो मेम्ब्रेन से आउटसाइड की तरफ को है और दूसरा पोर्शन जो है मेम्ब्रेन के इनसाइड की तरफ का। तो इसका जो आउटसाइड का पोर्शन होता है इसको एक्स्ट्रा सेलुलर डोमेन कहते हैं और जो इनसाइड होता है वो इंट्रासेलुलर डोमेन आ गया, और जो मेम्ब्रेन में होगा वो ट्रांस मेम्ब्रेन डोमेन कहा जाता है दोस्तों Toll like receptor के केस में। तो ये तो एक जनरल स्ट्रक्चर जो है वो Toll like receptor का हो गया, इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले दोस्तों आइए शुरू करते हैं कि ये Toll like receptor की कहानी जो होती है वो शुरू कहां से होती है। तो Toll like receptor की कहानी शुरू होती है कि एक ह्यूमन सेल, एक माइक्रोबियल सेल, बैक्टीरिया, अगर सेल की बात करें तो बैक्टीरिया हो गया, अगर वायरसेस की बात करें, पार्टिकल्स की बात करें तो स्मॉल वायरसेस हो गए, वो किस तरह से जो है वो इंटरैक्ट करते हैं, यह है क्वेश्चन। इसमें मेन क्वेश्चन जो है Toll like receptor के केस में कि वहां से बैक्टीरिया आता है, आपके पास सेल है, वो किस तरह से कम्युनिकेट करते हैं, वो किस तरह से एंटर करते हैं, किस तरह से वो उसको इन्फेक्ट करते हैं या स्टिमुलेट करते हैं, कुछ ना कुछ मैकेनिज्म तो होगा। यहाँ आप देख रहे हैं, मैंने बताने की कोशिश की है कि एक तरह से क्या सिग्नलिंग पाथवे इन दोनों के बीच में हो रहा है। तो मेन क्वेश्चन ये है कि how human cell communicate with microbes. ठीक है दोस्तों, तो मेन यहां पे ये है कि किस तरह से ह्यूमन सेल माइक्रोबियल सिग्नल जो है वो एक्वायर करता है। अब इस केस में आपको दो चीजें जो है वो क्लियर होनी बहुत जरूरी है, वो है PAMP Pathogen-associated molecular patterns और PRR, वो है Pattern recognition receptors. दूसरी स्लाइड में थोड़ा सा ज़्यादा क्लियर हो जाएगा ये, आ, मैं नेक्स्ट स्लाइड में आ, आपको बताने की कोशिश करता हूँ। देखिए यहाँ पे PRR का मैंने जो है आ, डिटेल में लिखा हुआ कि इसके जो फंक्शन क्या हैं, आ, क्या काम करता है। तो बेसिकली यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करना चाहूँगा आपको कि जो PAMP है, PAMP, यहाँ पे आप देख रहे हैं इधर Pathogen-associated molecular patterns, नाम से ही एक क्लैरिटी इसमें आ जाती है कि जो Pathogen-associated molecular pattern या मार्कर्स हैं, यानी पैथोजेंस में जो प्रेजेंट है, अब वो मॉलिक्यूलर मार्कर्स या पैटर्न्स क्या हैं। पैथोजेंस में क्या होता है, सेल वॉल होती है, सेल वॉल में अलग अलग मॉलिक्यूल्स होते हैं, जैसे लाइपोपेप्टाइड्स होते हैं, लाइपोपॉलीसैकेराइड्स होते हैं, प्रोटीन्स होती हैं, और भी जैसे फ्लैजेलिन प्रोटीन होती है। तो ये सारे जो मॉलिक्यूल हैं वो आ जाते हैं आपके Pathogen-associated molecular patterns. और वायरस के केस में जो उसका जो है जेनेटिक मटेरियल वो ऐड हो जाता है, बैक्टीरिया केस में जो उसका डीएनए है वो ऐड हो जाता है। तो इस तरह से जो <clears throat> जो मॉलिक्यूल्स हैं उनको, जो Pathogen-associated मॉलिक्यूल हैं उनको कहा जाता है PAMP. और उनको जो डिटेक्ट करता है, यानी जब जो ये स्पेसिफिक मॉलिक्यूल इंटरेक्ट करते हैं किसी भी एनिमल सेल के साथ, स्पेशली स्पेशली इम्यून सेल्स के साथ, तो क्या होता है उनके ऊपर रिसेप्टर्स होते हैं, क्योंकि वही सेल्स होते हैं जो सबसे पहले रिस्पॉन्ड करते हैं अगर कोई foreign particle, foreign micro organism या फॉरेन पार्टिकल कहीं जैसे एंटीजेनिक पार्टिकल आ गया, तो सबसे पहले इम्यून सेल्स जो होते हैं वो रिस्पॉन्ड करते हैं। और इम्यून सेल्स के पास ये एक आप वेपन कहें ये है जिसको कहते हैं कि Pattern recognition receptors होते हैं। इनका काम होता है इन मॉलिक्यूल को डिटेक्ट करना, देखना कि ये क्या मॉलिक्यूल्स हैं और किस तरह से इसके अगेंस्ट हम रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, एक पर्टिकुलर सेल जो है रिस्पॉन्ड कर सकती है। तो ये पूरी बेसिकली स्टोरी रहती है। तो आपके पास यहाँ पे Pathogen-associated molecular patterns हैं और PRR हैं। जो Toll-like receptors हैं वो आते हैं आपके PRRs में, यानी जो टोल लाइक रिसेप्टर हैं वो आपके Pattern recognition receptors होते हैं। Pattern recognition receptors जो होते हैं वो होते हैं तीन तरह के। पहला जो है आपके पास टोल लाइक रिसेप्टर हो गया, दूसरा C-type lectin receptor हो गया, तीसरा NOD-like receptors हो गया। जो NOD-like receptors होते हैं वो होते हैं आपके साइटोप्लाज्म में। ये Membrane receptors, मेम्ब्रेन प्रोटीन्स नहीं होती हैं, लेकिन C-type lectin receptor आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये होते हैं मेम्ब्रेन प्रोटीन्स। इस वीडियो में मैं स्पेसिफिकली फोकस कर रहा हूं Toll-like receptor के ऊपर। अगले वीडियो में हम देखेंगे कि ये जो अलग अलग कैटेगरीज हैं PRR की, वो भी डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो इससे पहले कि हम दूसरी स्लाइड पे जाएं, नेक्स्ट स्लाइड पे जाएं, तो ये देख लेते हैं कि PRR का जो है वो फंक्शन क्या रहता है। देखिए, सबसे पहला जो है कि innate immune system में PRR का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। दूसरा, इसका काम होता है मॉलिक्यूल्स को डिटेक्ट करना जो टिपिकल होते हैं पैथोजेंस के लिए, जो कि मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं। सेल वॉल कंपोनेंट्स हो गया, फ्लैजिलिन हो गया, जेनेटिक मटेरियल हो गया। तो ये यूनिक होगा, ये अलग होगा ह्यूमन सेल से या एनिमल सेल से, जिस भी ऑर्गेनिज्म की हम बात कर रहे हैं वो बिल्कुल डिफरेंट होगा। तो उनका काम होगा उन फॉरेन चीजों को डिटेक्ट करना, उनको सेंस करना। और उन मॉलिक्यूल्स को हम क्या कहते हैं? PAMPs. बहुत बार मैं बता चुका हूं। अब ये जो स्टोरी है ये आपके दिमाग में बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए कि PRRs क्या होते हैं और PAMPs क्या होते हैं। चलिए, अगर ये चीज आपके दिमाग में पूरी तरह क्लियर हो चुकी है तो नेक्स्ट स्लाइड में हम जाते हैं और डिस्कस करते हैं Toll like receptors, क्योंकि PRR में सबसे पहला जो रिसेप्टर हमने डिस्कस किया था वो थे Toll like receptors. अब टोल लाइक रिसेप्टर की अगर जनरल इंट्रोडक्शन की बात करें हम तो सबसे पहले ये क्या होते हैं, ये होते हैं Membrane receptors, यानी मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होते हैं। अब मेम्ब्रेन आपको पता होती है कि एक तो मेम्ब्रेन है जो सेल की अपनी मेम्ब्रेन है, Plasma membrane जिसको कहते हैं, जो सेल की अपनी बाउंड्री है, लेकिन उसके जो अंदर से होती हैं, जो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज होती हैं, उनमें भी रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ पे एंडोसोमल और लाइसोसोमल मेम्ब्रेन्स होती है, उसमें जो है specific toll like receptors present होते हैं, और जो Plasma membrane होती है उसमें specific toll like receptors present होते हैं। तो यहाँ पे आपको एक और चीज इंपॉर्टेंट जो चीज याद रखनी है वो है कि Plasma membrane में कौन से Toll like receptors होते हैं और एंडोसोम्स में कौन से Toll like receptors होते हैं, और उनके लाइगेंड्स भी अलग-अलग होते हैं। दोस्तों, ये आपने बहुत अच्छे से अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करना है। इसके बारे में आप डिटेल में और पढ़ सकते हैं, क्योंकि मैंने कुछ स्टडीज में ये भी पढ़ा था कि जो Endosomal Toll like receptors होते हैं वो यूजुअली एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में जब, जब सेल जो है रेस्टिंग स्टेज में होती है तो वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में होते हैं, लेकिन वो ट्रांसफर होते हैं Endosomal membrane में और लाइसोसोमल मेम्ब्रेन में जब सेल एक्टिवेट हो जाती है थ्रू PAMPs, राइट। एनीवेज, तो आप डिटेल में वो, वो चीज़ें देख सकते हैं, जब आप रिसर्च आर्टिकल पढ़ेंगे तो उनमें ये चीज़ें डिटेल में लिखी होती हैं। बहरहाल इस वीडियो में मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि आपको जो है बेसिक जो सिग्नलिंग है, बेसिक पाथवे है, उसको बेसिक स्ट्रक्चर है उसको समझा सकूं, बेसिक जो फंक्शन है उसको समझा सकूं। तो मेरा मोटो इसमें ये है, आपको आ, अगर किसी भी कंपटीशन की तैयारी करनी है, एक एज रखना है, तो आपको डिटेल में ये सारी चीज़ें जो है वो खुद से पढ़नी भी पड़ेंगी। तो आइए दोस्तों, बाकी जो है दूसरा डिस्कस कर लेते हैं। फंक्शन क्या है इसमें कि रिकॉग्निशन आ, आ, इसका जो फंक्शन है वो जो जो पी आर आर का बेसिकली फंक्शन हमने डिस्कस किया तो वही इसके रहते हैं। तो यहाँ पे एडिशनल मैंने लिखा हुआ है कि प्रो इन्फ्लामेटरी साइटोकाइंस और इफेक्टर साइटोकाइंस जो होते हैं वो रिलीज होते हैं। जो inflammation, inflammatory response, feverish kind of response होता है ह्यूमन बॉडी में, तो वो क्यों होता है? जब भी कोई इन्फेक्शन होता है तो सबसे पहले ऐसा, ऐसा, ऐसी डिस्कशन होती है, सबसे पहले जो सिम्टम जो दिखता है बॉडी में वो होता है कि बुखार आ जाए, फीवर। तो वो फीवर किस वजह से होता है? वो मॉलिक्यूल्स होते हैं जो रिलीज होते हैं। तो ये जो प्रो इन्फ्लेमेटरी साइटोकाइंस हैं वो वन ऑफ द रीजंस होते हैं उन सिम्टम्स के लिए। ठीक है दोस्तों, तो जो ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये आपको ध्यान रखना है कि Plasma membrane में कौन से Toll like receptors होते हैं और Endosomal membrane में कौन से Toll like receptors होते हैं। आप देखेंगे यहाँ पे, आइए तो यहाँ सबसे पहले ये देख लेते हैं कि एंडोसोम्स में कौन से होते हैं। देखिए T L R three, seven, eight and nine. अगर आपको ये याद रहते हैं ना, आपने बस इसको जो है टोटल ह्यूमंस के केस में टेन Toll like receptors होते हैं। अगर आपको ये याद रह गए, जो बाकी बचे हुए Toll like receptors हैं वो आपके plasma membrane toll like receptor हो गए। ये एक ट्रिक आप यूज कर सकते हैं इनको याद रखने के लिए। तो आप देखेंगे कि थ्री, सेवन, एट और नाइन ये एंडोसोम्स में होता है और इनकी लाइगेंड्स, लाइगेंड्स की कैटेगरी भी बड़ी यूनिक सी होती है, वो आगे डिस्कस करेंगे। अब आते हैं दोस्तों Toll like receptor के स्ट्रक्चर के ऊपर कि इसका जो स्ट्रक्चर जो होता है वो कैसे होता है। मैं ऑलरेडी आपको बता, आ, बता चुका हूं, जब ये प्रेजेंटेशन मैंने शुरू की थी उसमें मैंने आपको बताया था कि ये देखिए इस तरह से स्ट्रक्चर रहता है, लेकिन यहाँ मैंने कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स लिखे हुए हैं और आ, मैं चाहता हूं कि वो पर्टिकुलर पॉइंट्स जो हैं वो हम डिस्कस करें related to the structure of toll like receptor. तो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं कि एक एक्स्ट्रा सेलुलर डोमेन है, एक इंट्रा सेलुलर डोमेन है और ट्रांस मेम्ब्रेन डोमेन है, यानी जो कि मेम्ब्रेन में प्रेजेंट है यहाँ पे। तो सबसे पहला पॉइंट इसमें यह है कि कॉमन स्ट्रक्चरल फ्रेमवर्क होता है इसके केस में। जो Toll like receptors हैं उनका जो स्ट्रक्चर रहता है सभी Toll like receptors में वो कॉमन सा रहता है। एक तरह से इसी तरह का स्ट्रक्चर देखेंगे आप, एक हॉर्स शू शेप्ड स्ट्रक्चर होगा जो एक्स्ट्रा सेलुलर डोमेन का स्ट्रक्चर होगा, उसके बाद जो है आपके पास ट्रांसमेम्ब्रेन और एक टीआईआर डोमेन होगा साइटोप्लाज्मिक रीजन में। तो ये जो स्ट्रक्चर रहेगा एक कॉमन स्ट्रक्चर रहेगा। और दूसरा जो है ऑलरेडी मैं बता चुका हूं कि हॉर्स शू शेप्ड स्ट्रक्चर रहेगा एक्स्ट्रा सेलुलर डोमेन का, और ल्यूसिन रिच रिपीट्स होंगे इसमें। ल्यूसिन रिच रिपीट्स क्या होते हैं दोस्तों, एक रीजन होता है जो एक्स्ट्रा सेलुलर डोमेन है यहाँ पे, रीजन होता है जिसमें ल्यूसिन अमीनो एसिड जो होता है वो बहुत ही ज्यादा मात्रा में प्रेजेंट होता है और इसका एक यूनिक सीक्वेंस होता है जो कि 22 से 29 अमीनो एसिड लॉन्ग होता है, 22 to 29 amino acid long sequence होता है। और ये सीक्वेंस क्या है आपको ये सर्च करना है, ये सीक्वेंस क्या है, ये बहुत ही यूनिक सीक्वेंस होता है। और कई बार इस पे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि, आ, कि इसमें से बताइए कौन सा ल्यूसिन रिच रिपीट का यूनिक सीक्वेंस है, क्योंकि इसमें जो ल्यूसिन की जो रिपीटिशन होती है वो एक स्पेसिफिक पोजीशन पे होती है। मैं जानबूझ के यहाँ पे इनकॉर्पोरेट नहीं कर रहा हूं ताकि आप भी थोड़ा सा इसको सर्च करें और थोड़ा सा आपको जो है आइडिया हो जाए कि ल्यूसिन रिच रिपीट का जो स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन होती है या सीक्वेंशियल ऑर्गेनाइजेशन होती है वो किस तरह से रहती है। और दूसरा मैं ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं कि ये डाइमेरिक फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं जब एक्टिवेशन होती है। तो आप देख रहे हैं कि यहां पे ये दोनों जो मॉलिक्यूल हैं इसके केस में T L, T L R one और टू ये डाइमर फॉर्म कर रहे हैं और जो है बिल्कुल स्पेसिफिक एम शेप्ड डाइमर है ये, ये देखिए एम शेप्ड डाइमर बन रहा है और जब ये बन जाता है तो ये चेंज कर देता है conformation, specially in the cytoplasmic region में जो टी I R domain है वहां जो कंफर्मेशन चेंज हो जाता है वो, वो सिग्नल ट्रांसमिशन में जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो क्योंकि ये देखिए यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है cytoplasmic domain in close proximity, क्या आ जाते हैं कि साइटोप्लाज्मिक डोमेन नजदीक आ जाते हैं और जो कंफर्मेशन चेंज हुआ उसकी वजह से सिग्नल जो है ट्रांसमिट हो जाता है थ्रू वेरियस एडाप्टर प्रोटीन्स, जिसके केस में मिड एटी एट, ट्रिफ, ट्रैम, ये कुछ प्रोटीन मैंने लिखी हुई है यहाँ पे, आ, लेकिन यहाँ पे मैं सिग्नलिंग नहीं डिस्कस करने वाला हूँ क्योंकि ये बहुत ही लंबा वीडियो हो जाएगा, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड वीडियो हो जाएगा। यहाँ पे सिर्फ हम ये देखेंगे कि इसके केस में जब यहाँ पे ये डोमेन जो है वो आपस में काफी क्लोज आ गए हैं तो वो ये एडाप्टर प्रोटीन्स जो होती हैं सेल के अंदर होती हैं उनको एक्टिवेट कर देते हैं। तो इसके केस में मिड एटी एट आपने याद रखना है, ट्रिफ, ट्रैम जैसी प्रोटीन याद रखनी है, और भी बहुत सारी प्रोटीन है, प्रोटीन्स होती हैं, वो हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और उसमें आप देखेंगे किस तरह से ये जो है सिग्नलिंग काम करती है, specially in case of toll like receptor system. तो ये तो स्ट्रक्चर हो गया दोस्तों। इसमें मैंने आपको बताया कि ये देखिए एक्स्ट्रा सेलुलर डोमेन है, ये आपका ट्रांसमेम्ब्रेन है और यहाँ पे टी I R domain है। आइए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। ये बहुत ही जरूरी स्लाइड है दोस्तों। ये स्लाइड जो है आपको बिल्कुल याद रखनी है, आपने इसको घोल के कहते हैं ना कि इसको पी लेना है। इसमें जो इंफॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूं <clears throat> इसमें क्या है कि मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि जो Toll like receptors हैं और उनके लाइगेंड्स हैं वो क्या क्या हैं।
ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं कि toll like receptor one, two, four, five, six and ten ये जो होते हैं ये साइटोप्लाज्म में होते हैं और थ्री, सेवन, एट, नाइन ये जो होते हैं Endosomal Toll like receptors भी इनको कहते हैं, एंडोसोमल और लाइसोसोमल मेम्ब्रेन्स में प्रेजेंट होते हैं। अब मैंने आपको एक हिंट दिया था कि इनकी जो लाइगेंड की कैटेगरी भी बड़ी यूनिक सी होती है, आप कैटेगराइज कर सकते हैं आराम से अगर इनको ध्यान से आप देखें। अब देखिए टोल लाइक रिसेप्टर वन जो है bacterial lipoprotein multiple triacyl lipopeptides, lipoprotein यानी लिपिड प्लस प्रोटीन जैसे मॉलिक्यूल जो होते हैं बैक्टीरिया केस में उनको डिटेक्ट करता है। टी एल आर टू के केस में आप देखेंगे बैक्टीरियल पेप्टाइडोग्लाइकन्स, ये भी सेल वॉल का एक कंपोनेंट होता है, कंपोनेंट होता है। पेप्टाइडोग्लाइकन प्रेजेंट होता है आपके ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव दोनों के केस में, तो ये उसको डिटेक्ट करता है। टी एल आर फोर तो बहुत ही यूनिक लाइगेंड होता है एल पी एस के लिए। अगर इन्फ्लामेशन आपने स्टडी की हुई है, अगर आप करेंगे इन फ्यूचर, तो आपने लाइपोपॉलीसैकेराइड का जो स्पेसिफिक लाइगेंड होता है टी एल आर फोर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। इन एडिशन देखिए हीट शॉक प्रोटीन, फाइब्रिनोजन और हेपेरिन सल्फेट, ये भी इसके लाइगेंड जो हैं वो बताए गए हैं रिसर्च में। और भी हैं एडिशनल, मैंने यहाँ पे मेंशन किया, देखिए अपॉइड, अपियोइड ड्रग्स जो हैं, निकल और हाइलुरोनिक एसिड भी इसका लाइगेंड जो है वो बताया गया है, क्योंकि T L R four जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है specially in case of inflammatory signalling pathways. फिर टी एल आर फाइव आ गया, जो बैक्टीरियल फ्लैजेला है उसमें प्रोटीन होती है फ्लैजेलिन, उसको डिटेक्ट करने का रोल जो है टी एल आर फाइव का होता है, आपने ध्यान रखना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। T L R six multiple diacyl lipopeptides, T L R seven triacyl lipopeptides. तो आप देखेंगे यहाँ पे प्रोटीन्स और लाइपोप्रोटीन्स, लाइपोपॉलीसैकेराइड्स घड़ी घड़ी रिपीट हो रहा है इस तरह से इस पर्टिकुलर कैटेगरी में। तो आप एक तरह से अपने दिमाग में ऐसे ध्यान रख सकते हैं कि जो Plasma membrane के जो Toll like receptors होते हैं वो ज्यादातर लाइपोपेप्टाइड्स और लाइपोपॉलीसैकेराइड की तरफ उनका डिटेक्शन का ज्यादा रहता है। लेकिन आपको ये जरूर स्पेसिफिकली याद रखना है कि ये कौन-कौन से लाइगेंड्स होते हैं। अब आते हैं दोस्तों एंडोसोमल के ऊपर। एंडोसोमल में आप देखेंगे ऐसे यूनिक लाइगेंड्स होते हैं जो जैसे स्मॉल मॉलिक्यूल्स भी हो गए। टी एल आर सेवन के केस में आप देखिए ये सारे स्मॉल मॉलिक्यूल्स और सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए मॉलिक्यूल्स को डिटेक्ट करता है। और टी एल आर थ्री जो है डबल स्टैंडर्ड आरएनए मॉलिक्यूल जो वायरसेस से एसोसिएटेड होते हैं उनको जो है डिटेक्ट करने का बहुत इंपॉर्टेंट रोल इसमें रहता है। एडिशनली और भी मॉलिक्यूल मैंने लिखे हुए हैं यहाँ पे। और टी एल आर एट जो है वो स्मॉल सिंथेटिक कंपाउंड्स और सिंगल स्टैंडर्ड वायरल आरएनए जो है उसको डिटेक्ट करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और टी एल आर नाइन जो हो गया आपका, इसका जो है बहुत ही specific unmethylated CpG oligo deoxynucleotide DNA है, ये लाइगेंड भी आपने याद रखना है, ये भी कई बारी क्वेश्चंस में एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो दोस्तों ये देखिए सारा जो मैंने आपके पास एक स्लाइड में सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे डंप कर रखी है, इसको आप नोट्स के फॉर्म में आप अपने अपने पास रख सकते हैं, इसको सेव कर सकते हैं स्क्रीनशॉट के तौर पे। तो <clears throat> मेन मेन पर्पस इसका ये है कि आपको लाइगेंड्स के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। अब लाइगेंड का रोल क्या रहता है कि लाइगेंड जो है आपके एक्स्ट्रा सेलुलर डोमेन में वहाँ पे बाइंड करते हैं मॉलिक्यूल के साथ, वो डाइमराइजेशन इंड्यूस करते हैं, उसके बाद इंट्रासेलुलर सिग्नलिंग पाथवे वो स्टार्ट हो जाता है। और मैंने आपको बताया कि जो इंट्रासेलुलर सिग्नलिंग पाथवे है वो हम डिस्कस करेंगे अगले टॉपिक में। और, और यही वीडियो आप मेरा दूसरा अगर चैनल फॉलो कर रहे हैं जो कि Basic Science Series इंग्लिश है, उसमें मैं ये इंग्लिश में बना चुका हूँ। तो अगर आपने इंग्लिश में देखना है तो आप उसमें देख सकते हैं इसको। सेम इन्फॉर्मेशन मैंने जो है थोड़ी सी अलग वे में वो है जो है उसमें दी है। अगर आप हिंदी में कंफर्टेबल हैं तो आप जो है हिंदी वाला चैनल फॉलो करके उसमें वीडियो देख सकते हैं। मैं दोनों लैंग्वेजेस में वीडियो बनाता हूँ। तो इस वीडियो में आप देखेंगे तो हमने दोस्तों यही डिस्कस किया कि Toll like receptors क्या होते हैं। अब आपको जो इतनी बार मैं टोल लाइक टोल लाइक बोल चुका हूं तो अब आपके दिमाग में पूरी तरह बैठ जाना चाहिए कि जब इम्यून सिस्टम की बात आती है, innate immune system की बात आती है, तो एक मॉलिक्यूल होता है जिसको कहते हैं Toll like receptor, और उसकी अलग अलग कैटेगरी होती है toll like receptor one to ten humans के केस में। अब आप अलग अलग ऑर्गेनिजम्स के केस में जाएंगे तो बहुत वैरायटी हो जाएगी उसमें, लेकिन वो बहुत ज़्यादा डिटेल हो जाएगा। आ, इनको Toll like receptor क्यों कहते हैं, टोल रिसेप्टर क्यों नहीं कहते, उसके लिए भी एक रीजन है। जो टोल स्पेसिफिकली डिस्कवर हुआ तो ड्रोसोफिला के केस में जो फ्रूट फ्लाई होती है उसके केस में डिस्कवर हुए थे, आ, लेकिन फिर बाद में जब ह्यूमंस के केस में डिस्कवर हुई या दूसरे एनिमल्स के केस में डिस्कवर हुए तो उनका स्ट्रक्चर जो है बहुत सिमिलर पाया गया ड्रोसोफिला टोल से, तो फिर इनको Toll like receptor कहा गया। तो बहुत ही वियर्ड नॉमेनक्लेचर रहता है। आप देखेंगे अब जो एडाप्टर प्रोटीन्स आएंगे उनके तो नाम भी लंबे लंबे रहते हैं, फंक्शंस के साथ एसोसिएटेड उनके नाम होते हैं, तो आपको ध्यान रखना होता है कि कौन सी सिग्नलिंग में कौन सी प्रोटीन इन्वॉल्व हो रही है, उसका क्या फंक्शन रहता है। तो अगर आपको ये सारी इंफॉर्मेशन क्लियर है ना दोस्तों, तो आप डिजाइन कर सकते हैं, अपने एक्सपेरिमेंट डिजाइन कर सकते हैं। रिसर्च में बेसिकली यही रहता है। अगर आपको जैसे मान लीजिए इसके केस में मैं कहूं, अगर मैं कोई पाथवे स्टडी करना चाहता हूं अपने एक्सपेरिमेंट के थ्रू, तो मैं कौन से Toll like receptor का जो है एक्सप्रेशन चेक करूंगा अगर मैं वायरस को स्टडी कर रहा हूं, अगर मैं बैक्टीरिया को स्टडी कर रहा हूं। अब देखिए तो जो plasma membrane toll like receptors हैं स्पेसिफिकली उनके ऊपर मैं ज़्यादा फोकस करूंगा बैक्टीरिया केस में, क्योंकि वो बैक्टीरिया के कंपोनेंट्स को जो है वो डिटेक्ट कर रहे हैं। और वायरस के केस में मैं एंडोसोमल या लाइसोसोमल की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट रहूंगा, वो पाथवे में ज़्यादा वो आ, कोशिश करूंगा समझने की, क्योंकि वहां पे जो है वहां पे वायरल जो डीएनए है, वायरल आरएनए है, उस उसके ऊपर ज़्यादा फोकस जो है उनका रह रहा है फंक्शन वाइज। तो मेन जो Toll like receptor है बहुत यूनिक रिसेप्टर फैमिली है देखिए, और बहुत सारी ड्रग्स जो हैं वो टारगेट करती हैं इन इन रिसेप्टर्स को, और फार्माकोलॉजिकली बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है इनका। तो अगर आप केमिस्ट हैं, फार्मासिस्ट हैं, तो आपको ये सारी चीज़ें जो है रिसेप्टर जो है इनकी इंफॉर्मेशन रखनी ज़रूरी है, इनके लाइगेंड की इंफॉर्मेशन रखनी ज़रूरी है। तो इसमें जो है आपका जो है मैंने कोशिश की कवर करने की सारा, और आपको और क्या मैंने बताया कि जो स्ट्रक्चर होता है इसमें जो ल्यूसिन रिच रिपीट्स हैं उनको आपने ध्यान में रखना है, और इसका जो बेसिक फंक्शन और कैटेगरी हमने डिटेल में डिस्कस किया Hindi में। अगर आप इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो मेरा दूसरा जो चैनल है उस पर आप यही वीडियो आराम से इंग्लिश में देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये जो वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुआ होगा, इसमें आपको इन्फॉर्मेशन मिली होगी, सही इन्फॉर्मेशन मिली होगी, और आपकी आपकी मोटिवेशन बढ़ी होगी कि देखिए इतना डिटेल में हमें पढ़ना होता है या इससे भी ज़्यादा डिटेल में हमें पढ़ने की ज़रूरत है। तो ये तो आपको मैंने बेसिक बता दिया, ये इन्फॉर्मेशन तो आपको जो है होनी ही होनी चाहिए। अगर आप जैसे ऐसे कोई एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जो जूनियर रिसर्च फेलोशिप से रिलेटेड हो, C S I R NET का अगर आप एग्ज़ाम देने की तैयारी कर रहे हो, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन एटलीस्ट यहाँ तक तो आपको पता होनी चाहिए। और फिर जब भी आप कोई कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं दोस्तों, तो मैं यही सजेस्ट करूँगा इस तरह से पढ़ा कीजिए कि आपको जो है वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो और आप इतना क्लियर हो कि दूसरों को भी आराम से समझा सके, और उसमें क्या-क्या पोटेंशियल क्वेश्चंस निकल के आ सकते हैं उसके लिए भी अपना माइंड आप ओपन रखिए। तो उससे क्या हो जाता है कि आपको जो है वो सेम कॉन्सेप्ट बार-बार आपके दिमाग में उसकी जो इन्फॉर्मेशन घूमती रहती है, तो उससे क्या होता है कि आपको जो वो कॉन्सेप्ट हो वो बिल्कुल क्लियर हो जाता है। तो आ, ये था मेरा मैसेज दोस्तों आपको कि किस तरह से आपने जो है अपने आप को तैयार रखना है एग्ज़ाम के लिए। और मैं यही सजेस्ट करूँगा कि आप जो है मेहनत कीजिए और कोशिश कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक्स जो हैं वो कवर कर सकें आप, स्पेशली बायोकेमिस्ट्री, इम्यूनोलॉजी से रिलेटेड जो टॉपिक्स होते हैं। अगर मैं C S I NET की बात करूं तो इन एडिशन मैं आपके लिए नए वीडियो लेके आऊँगा जिसमें हम इस तरह के टॉपिक्स और डिस्कस करेंगे और डिटेल में डिस्कस करेंगे। और तब तक के लिए मुझे आप दीजिए दोस्तों इजाज़त, मैं मिलूंगा अगले वीडियो में जहां पे हम इसी तरह के टॉपिक जो हैं वो डिस्कस करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।